नमस्कार दोस्तों, edigitalglobe चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी जरूर दबाएँ।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको अपडेट करने जा रहा हूं स्वयं सहायता समूह के बारे में एक बहुत बड़े अपडेट को लेके। जी हां दोस्तों, स्वयं सहायता समूह की महिलाएं कई जगहों पर काफ़ी चिंतित हैं, कई जगहों पर काफ़ी परेशान हैं और कई जगहों पर तो जो भी स्वयं सहायता समूह बने हैं वो डिसमिस हो चुके हैं, यानी कि उनका स्वयं सहायता समूह बंद हो चुका है। तो कहीं पर स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को भारी मात्रा में पैसे देने पड़ रहे हैं। दोस्तों, इन सभी चीज़ों की जानकारी अगर आपको चाहिए तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। निवेदन करता हूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे ज़रूर क्लिक कीजिए, ताकि जो भी महत्वपूर्ण जानकारी मैं देता हूं वो आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, भारत में पूरे भारत सरकार द्वारा स्वयं सहायता समूह की स्थापना की गई है, यानी कि हर गांव में हर घर में एक स्वयं सहायता समूह बनवाया जा रहा है। जिस तरीके से आने वाले समय में स्वयं सहायता समूह बनाए जा रहे हैं, उस तरीके से सरकार नारी शक्ति मिशन, आत्मनिर्भर भारत मिशन को काफ़ी बढ़ावा दे रही है। आने वाले समय में इन सभी चीज़ों को लेके सरकार काफ़ी तेज़ी से काम कर रही है, किस तरीके से महिलाओं को सशक्त किया जाए, महिलाओं को आगे बढ़ाया जाए, ताकि जब किसी घर की महिलाएं सशक्त होती, किसी घर की एक महिला पढ़ी लिखी और शिक्षित होती है, तो समझ लीजिए पीढ़ी दर पीढ़ी सुधर जाती हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी बन जाती हैं। तो इसी चीज़ के साथ हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे किस तरीके से स्वयं सहायता समूह की महिलाएं सरकार द्वारा काफ़ी अच्छा अमाउंट, काफ़ी अच्छा पैसा लेके अपना स्वरोजगार कर सकती हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, कई राज्यों में तो स्वयं सहायता समूह के द्वारा करोड़ों रुपए का अनुदान भी दिया जाता है। दोस्तों, सरकार के द्वारा समय-समय पर आर एफ, सी I F और भी तमाम तरीके के पैसे स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को दिए जाते हैं। लेकिन वो स्वयं सहायता समूह अगर विश्वसनीय है, आपके बैंक मैनेजर आपके समूह पर भरोसा रखते हैं, तो आपको पैसे सरकार के द्वारा दिलवा सकते हैं। दोस्तों, अब हम लोग बात कर रहे हैं कि हिमाचल की स्वयं सहायता समूह है, जहां पर साठ हज़ार स्वयं सहायता समूहों की बनेगी कंपनी। लगभग चार लाख महिलाओं को कारोबार बढ़ाने में मदद करेगी सरकार। दोस्तों, आपको बता दूं कि प्रदेश में हर स्वयं सहायता समूह छोटे-छोटे स्तर पर हथकरघा, हैंडलूम से लेकर खाने पीने का सामान तैयार करता है। छोटे स्तर पर कार्य करने के चलते इन समूहों को अपना सामान बेचने के लिए उचित बाजार नहीं मिल पाता है। दोस्तों, आपको बताऊं तो हिमाचल प्रदेश में ग्रामीण स्तर पर स्वरोजगार की राह आसान कर रहे साठ हज़ार से अधिक स्वयं सहायता समूहों की अब कंपनी बनाई जाएगी। समूहों से जुड़ी प्रदेश भर की तीन लाख इकहत्तर हजार महिलाओं को कारोबार बढ़ाने में नाबार्ड मदद करेगा। पाँच वर्षों के लिए एक करोड़ रुपए तक का कंपनी में निवेश किया जाएगा। कंपनी के तैयार उत्पादों में सुधार लाकर बाजार भी उपलब्ध कराने में नाबार्ड मदद करेगा। दोस्तों, नाबार्ड एक बैंक है जो ग्रामीण स्तर पर जो भी योजनाएं संचालित होती हैं सरकार की, वो फाइनेंस करता है, यानी वो पैसे देता है। प्रदेश में हर स्वयं सहायता समूह छोटे छोटे स्तर पर हथकरघा, हैंडलूम से लेकर खाने पीने का सामान तैयार करता है। छोटे स्तर पर कार्य करने के चलते इन समूहों को अपना सामान बेचने के लिए उचित बाजार नहीं मिल पाता है। ऐसे में नाबार्ड ने अब कई स्वयं सहायता समूहों को इकट्ठा करके इनकी एक कंपनी बनाने का फैसला किया है। दोस्तों, कहते हैं लोग एकता में बल होता है। अगर आप अकेले किसी काम को अंजाम देते हैं तो आपको समय ज़्यादा लग सकता है, उसमें सुगमता उतनी अच्छी नहीं आ पाती है। अगर आप एकता में यानी 10 से 20 लोग या 100 लोग एक साथ मिलकर किसी काम को करते हैं तो उसमें आपकी उत्पादकता भी काफ़ी बढ़ती है और आप काफ़ी मजबूत होते हैं। तो दोस्तों, इसी तरीकों को ध्यान में रख के नाबार्ड अब कई स्वयं सहायता समूहों को एकत्र कर इनकी एक कंपनी बनाने का फैसला लिया है। इसके तहत एक तरह का कारोबार करने वाले समूहों की कंपनी बनाई जाएगी। दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं तो इन कंपनियों को केंद्र सरकार की ओर से नाबार्ड ऋण देगा। एक तरीके से स्वयं सहायता समूह की महिलाएं अस्थायी नौकरी कर रही होती हैं। उत्पादों में सुधार लाने के लिए विशेषज्ञों का मार्गदर्शन भी मिलेगा। इन उत्पादों की बिक्री के लिए बाजार का भी बंदोबस्त किया जाएगा। कंपनी के उत्पादों के अनुसार नाबार्ड की ओर से निवेश किया जाएगा। नाबार्ड देश भर के ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के सशक्तिकरण पर कार्य करता है। नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक ने बताया है कि बीते दिनों शिवरात्रि के मेले के दौरान मंडी में नाबार्ड की प्रदर्शनियों ने पाँच दिन में तीस लाख रुपए के उत्पाद बेचे थे। एक एग्जाम्पल है, लोगों ने स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों को लेकर बहुत उत्साह है। ऐसे में नाबार्ड इन समूहों को और अधिक मजबूत करने के लिए इनकी एक कंपनी बनाएगा। दोस्तों, मंडी के गोहर और कल्पा से होगी शुरुआत। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से गोहर और किन्नौर के कल्पा में कार्यरत स्वयं सहायता समूहों को कंपनी बनाने की शुरुआत होगी। नाबार्ड के विशेष दल की ओर से इन क्षेत्रों में चल रहे समूहों के कारोबार को लेकर जानकारियां जुटाई जा रही हैं। किन्नौर में जेएसडब्ल्यू कंपनी की मदद से कंपनी बनाने की योजना है। इसके अलावा सामुदायिक घासनियों को वाटर सेट के रूप में भी तैयार करने की योजना है। जल्द इस बाबत नाबार्ड की ओर से फैसला लिया जाएगा। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश पहाड़ी का क्षेत्र है, पहाड़ी वहाँ पर ज़्यादा है। वहाँ पर वाटर हार्वेस्टेशन, पानी का रख रखाव, पानी को स्टोर करके भी एक तरीके का बिजनेस किया जा सकता है, जो बिजनेस सरकार द्वारा ही समय समय पर बताया जाता है। और स्वयं सहायता समूह की महिलाएं अगर इसमें अपनी रुचि दिखाती हैं तो नाबार्ड उनको लोन देके, पैसे देके उनकी मदद करेगा और स्वयं सहायता समूह की महिलाएं खुद सो खुद तो रोज़गार पाएंगी और लोगों को भी रोज़गार दिलवा सकती हैं। निवेदन करता हूं, अगर आप स्वयं सहायता समूह से जुड़े हैं तो बहुत अच्छी बात, अगर नहीं जुड़े हैं तो बहुत बड़ा निवेदन आपसे करता हूं, आप जल्दी से जल्दी नज़दीकी बैंक में संपर्क कीजिए और स्वयं सहायता समूह का गठन कीजिए, ताकि आने वाले समय में सरकार द्वारा दी जा रही लाखों करोड़ों की योजनाएं आप तक पहुंच सके। निवेदन करता हूं, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कीजिए, ताकि मेरे द्वारा अपलोड की जाने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।